प्रतियोगिता दर्पण की दिसंबर की 2016 की मैगजीन जो आती है, उसकी हैंड रिटन समरी है ये, अजू अजेंद्र राठौर जी के नोट्स हैं ये, और ये थर्ड पार्ट है। दो पार्ट कर चुके हैं, ये दिसंबर की है। सबसे पहले मैं लेटेस्ट वाली कर रहा हूँ, फिर इसके बाद अक्टूबर की करेंगे। आप कमेंट बॉक्स पे कम से कम कमेंट करके बताते रहिए कि आपको अक्टूबर की चाहिए कि नहीं। नहीं तो फिर मैं सोचूं कि अगर नहीं चाहिए तो फिर मैं दिसंबर के बाद जब जनवरी की आएगी तो ही करूँगा। अभी मैं सोच रहा हूँ कि सत्ताईस तारीख है, सत्ताईस नवंबर से पहले कल तक आपको ये दे दूँगा मैं लगभग छः महीने की समरी जो भी करंट अफेयर्स की है। तो ये थर्ड पार्ट है, इसमें स्टार्ट करते हैं। देखिए ये इकोनॉमी की न्यूज़ देख रहे थे हम इसमें। इंग्लिश वाले टर्म भी मैं आपको बता रहा हूँ, हिंदी और इंग्लिश के दोनों। हिंदी में रिटर्न है लेकिन इंग्लिश वाले टर्म मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो ये मौद्रिक नीति यानी कि मॉनिटरी पॉलिसी फोर्थ जो बाई मंथली मॉनिटरी पॉलिसी थी आरबीआई की, उसमें 25 बीपीएस यानी कि जो बेसिस पॉइंट्स को कम कर दिया गया है। उसमें रेपो दर यानी कि जिस रेट पे बैंक आरबीआई से उधार लेते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, उसको भी 0.25 परसेंट कम कर दिया गया तो 6.25 हो गया है। रिवर्स रेपो यानी कि जब आरबीआई को मार्केट से लिक्विडिटी खींचनी होती है तो आरबीआई बैंक को पैसे <clears throat> bank से लेता है और फिर उस पर जो ब्याज देता है तो वो 5.75 हो गई है, उसमें भी 25 परसेंट ट्वेंटी फाइव बीपीएस की कमी कर दी गई। बैंक दर यानी कि बैंक रेट जो लॉन्ग टर्म के लिए बैंक आरबीआई से लोन लेते हैं वो होता है बैंक रेट यानी कि बैंक दर, उसमें भी पॉइंट टू फाइव परसेंट की कमी कर दी गई है। एमएसएफ six point seven five हो गया है और जो कैश रिजर्व रेशियो यानी कि नकद आरक्षण अनुपात वो उतना ही है, फोर परसेंट है। थर्ड न्यूज है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया का नाइन्टी सेवेंथ प्लेस है। आप इसको याद रखिएगा। देखिए जितने भी इंडेक्स होते हैं ना, इसमें आपको ये याद रखना पड़ेगा पहले तो कि कि जो भी इंडेक्स है उसमें पहली बात तो इंडिया का क्या पोजीशन है, इंडिया का क्या स्थान है और उसको किसने पब्लिश किया है, ये दो चीजें पहले आप याद रखिए। फिर उसके बाद कुछ और फैक्ट याद रखने चाहिए कि जैसे इंडिया की जो नेबरिंग कंट्रीज हैं उसमें इंडिया का क्या अच्छा परफॉर्मेंस है, मतलब इंडिया उससे बेटर परफॉर्म कर रहा है पाकिस्तान से और श्रीलंका से कि नहीं। दो चीजें आप याद रखना, पहले तो इंडिया का रैंकिंग किसने पब्लिश किया है, तो इंडिया का रैंकिंग क्या है ग्लोबल हंगर इंडेक्स में नाइन्टी सेवेंथ है और टोटल 118 देशों को इसमें किया गया इवेलुएट। सबसे खराब स्थिति है मध्य अफ्रीकी गणराज्य की, चाइना 29 पोजीशन पे, नेपाल, चाइना नेपाल भी हमसे बेटर है, नेपाल 72 है, 72 है और म्यांमार 75 है, श्रीलंका 84th है, इवन बांग्लादेश भी हमसे बेटर है 90th, सिर्फ पाकिस्तान हमसे खराब कंडीशन में है वन हंड्रेड सेवेंथ। तो जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में इंडिया की स्थिति वैसे काफी ज्यादा खराब है। और इसको पब्लिश कौन करता है? वॉशिंगटन यानी कि यूएसए स्थित international food policy research institute यानी कि आईएफपीआरआई। आपने सुना होगा ये I F P R I और ये कहाँ पे लोकेटेड है? ये यूएसए में लोकेटेड है। If pre यानी कि international food policy research institute. तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स को कौन पब्लिश करता है? I F P R I international food policy research institute और इंडिया की रैंकिंग है 97 ये दो फैक्ट याद रखिएगा बस। इंडिया ने पाकिस्तान से सिर्फ़ बेटर परफॉर्म किया है, बाकी किसी से नहीं। फिर 2017 और 16 के लिए जो वर्ल्ड की इकोनॉमिक ग्रोथ होगी, उसमें आईएमएफ ने अपना फोरकास्ट किया है कि वर्ल्ड की जो ग्लोबल इकोनॉमी उसमें कितनी ग्रोथ होगी। 2016 के लिए 3.1 जीडीपी ग्रोथ है और 2017 के लिए मतलब 2016 के लिए 3.1 थी और 2017 में उसने बढ़ा दी 3.4 हो जाएगी क्योंकि वर्ल्ड की इकोनॉमी आईएमएफ को लग रहा है ऐसा कि सब बेटर हो रही है। इंडिया के अगर देखेंगे तो इंडिया का जो फोरकास्ट है 7.6 परसेंट होगी 2017 के हिसाब से 2017 में मतलब। फिर ये देखिए, ये काफ़ी वैसी न्यूज़ थी, चौंकाने वाली टाइप की थी कि ये मैंने भी, मैं शायद मेरे से भी स्किप हो गई थी। वर्ल्ड की अगर टॉप इकोनॉमीज देखें आप, वर्ल्ड की विश्व की जो बड़ी व्यवस्था है, अर्थव्यवस्था है, अगर आप जीडीपी विनिमय रेट, ये रेट के हिसाब से देखेंगे, नॉमिनल रेट के हिसाब से, तो उसमें उसके आकार के हिसाब से तो यूएस नंबर वन पे अट्ठारह ट्रिलियन डॉलर है इसकी करीबन, और सेकंड नंबर पे चाइना है, इलेवन ट्रिलियन डॉलर है, ये ट्रिलियन है, ट्रिलियन ये ठीक है, और ये जापान है, ये मतलब देखिए बिलियन मिलियन क्या होता है, मतलब अगर आप कोई भी नंबर है, मिलियन मतलब है सिक्स ज़ीरो, अगर आपने वन मिलियन लिखा है तो एक के बाद सिक्स ज़ीरो कर दो आप, ठीक है। बिलियन क्या होता है, एक के बाद नौ ज़ीरो, और फिर ट्रिलियन क्या होता है, एक के बाद बारह ज़ीरो। तो आप ये ऐसे याद रखिएगा, ये है मिलियन, मिलियन मतलब अगर एक मिलियन लिखा है तो एक के बाद सिक्स ज़ीरो, बिलियन मतलब, मतलब एक मिलियन होता है दस लाख, फिर बिलियन यानी कि एक के बाद नौ ज़ीरो, और ट्रिलियन मतलब होता है एक के बाद बारह ज़ीरो। तो यूएस की जो इकोनॉमी है वो अट्ठारह ट्रिलियन डॉलर है ओवरऑल अगर आप रियल रेट के हिसाब से देखेंगे जीडीपी का। सेकंड नंबर पे चाइना इलेवन ट्रिलियन डॉलर के आसपास है, और थर्ड पे जापान है फोर ट्रिलियन डॉलर है। इंडिया की 2.1 हो गई है, ये 2015 का था डेटा। इस समय अगर आप लेटेस्ट देखेंगे तो इंडिया, अगर आप ओवरऑल ये जो जीडीपी का रेट है उसके हिसाब से तो इंडिया सातवें नंबर पे है, और लेकिन अगर आप पीपीपी यानी कि परचेजिंग पावर पैरिटी के हिसाब से देखेंगे तो फिर चाइना नंबर वन पे हो गया था 2015 में, और जीडीपी अगर आप पीपीपी बेस में देखेंगे तो चाइना की 19 ट्रिलियन डॉलर थी और यूएसए की 17 ट्रिलियन डॉलर, और इंडिया उसमें थर्ड नंबर पे है। इसीलिए इंडिया को बोलते हैं कि जीडीपी के मामले में इंडिया नंबर थ्री पे आ गया। परचेसिंग पावर पैरिटी के हिसाब से होता है वो एक्चुअली कि कितना आप परचेज कर सकते हैं, कि अगर कोई बॉस बास्केट लें और उसको इंडिया में खरीदें फिर उसको यूएस में खरीदें तो उस हिसाब से उसको जज करते हैं। ये आप याद रखिएगा। फिर तो परचेजिंग पावर पैरिटी में चाइना नंबर वन पे हो गया था 2015 में।
और ओवरऑल अगर देखेंगे जीडीपी जो रियल अगर उसमें देखेंगे तो उसमें यूएसए है। फिर उसी हिसाब से सर्वाधिक पर कैपिटा जीडीपी वाले जो नेशन है कौन से हैं, यानी कि प्रति व्यक्ति जीडीपी वाले राष्ट्र सबसे ज़्यादा अगर आप ये रियल वाले में देखेंगे तो ये लग्जमबर्ग है, एक लाख डॉलर पर हेड है ये। सेकंड नंबर पे स्विट्जरलैंड है, थर्ड नंबर पे मकाऊ है। इंडिया का one thirty one thirty eight, एक सौ अड़तीसवां प्लेस है इसमें ओवरऑल, सिर्फ पंद्रह सौ बयासी डॉलर अगर रियल देखेंगे आप तो। और पीपीपी अगर परचेसिंग पावर पैरिटी के हिसाब से देखेंगे पर कैपिटा इनकम, तो उसमें कतर है, मिडिल ईस्ट का कंट्री है ये। फिर लग्जमबर्ग है और फिर ये सिंगापुर है थर्ड नंबर पे। इंडिया है वन ट्वेंटी सेकेंड नंबर पे है इसमें। उसके हिसाब से अगर परचेसिंग पावर पैरिटी के हिसाब से देखेंगे तो इंडिया में पर हेड जो यानी कि हर बंदा छः हज़ार डॉलर कमाता है, और रियल देखेंगे तो पंद्रह सौ डॉलर के करीब कमाता है, मतलब एक लाख रुपए के आसपास। पंद्रह सौ इंटू सिक्सटी सिक्स कर दीजिए आप। तो ये है कुछ न्यूज़ ये इकोनॉमी की। फिर इंडिया और चाइना की स्ट्रेटेजिक जो समिट हुई थी, फोर्थ हुई थी, तो चौथी सामरिक वार्ता हुई थी, उसमें नई दिल्ली में संपन्न हुई थी। उसको लीड किया था अरविंद पनगरिया ने, जो कि नीति आयोग के वाइस चेयरमैन है। ट्वेंटी वन इसमें एग्रीमेंट हुए थे। तो ये पूछ सकते हैं कि इंडिया और चाइना की समिट कहाँ पे हुई थी, ये स्ट्रेटेजिक समिट कहाँ हुई थी, स्ट्रेटेजिक और इकोनॉमिक समिट ये फोर्थ हुई थी न्यू दिल्ली में। फिर ये काफी इंपॉर्टेंट है, देखिए इंडिया के ऊपर जो एक्सटर्नल डेप्ट है वो है 485 बिलियन डॉलर, यानी कि चार सौ पचासी अरब डॉलर, या, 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 या तो चार सौ पचासी बिलियन डॉलर। बिलियन को हिंदी में बोलते हैं अरब और ट्रिलियन को बोलते हैं खरब। तो ये है इसमें। और इंडिया पर जो टोटल एक्सटर्नल डेप्ट है 485.6 डॉलर है, और वो आरबीआई की रिपोर्ट है इसमें। और ये जीडीपी का मतलब इंडियन जीडीपी का कितना परसेंट है, 23.7% है। ये आप याद रखिएगा, ये एग्जाम में पूछ सकते हैं। इसमें दीर्घकालीन यानी कि जो लॉन्ग टर्म लोन है वो है 402.2 बिलियन डॉलर, यानी कि 82% लॉन्ग टर्म लोन है। और अल्पकालिक यानी कि जो शॉर्ट टर्म है वो है 17%, 83.4 बिलियन डॉलर। और मार्च 2016 तक का अगर ये डेटा है टोटल, ये 32, ये कितना करोड़ है, ये 32 लाख करोड़ के आसपास, काफी ज्यादा है। 485 बिलियन डॉलर है। हमारा फॉरेक्स रिजर्व है सिर्फ 366 बिलियन डॉलर, और उससे भी ज्यादा है ये हमारे ऊपर लोन एक्सटर्नल डेप्ट। अगर आप बाकी कंट्रीज की देखेंगे इसमें, देखिए बाकी कंट्रीज का भी देख लीजिए इसमें कि जैसे चाइना के ऊपर भी है, जो टोटल चाइना के ऊपर है 960 बिलियन डॉलर है, लेकिन उसका जो फॉरेक्स रिजर्व चाइना का पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा है। तो ये फॉरेक्स रिजर्व टू अगर डेप्ट देखेंगे तो 400% है। इंडिया का फॉरेक्स रिजर्व है 366 बिलियन डॉलर, लेकिन ये एक्सटर्नल ये जो लोन कितना है 485। तो अगर इस फॉरेक्स रिजर्व से आप इसको लोन को आप डिवाइड करेंगे तो 65.5 परसेंट होगा ये। तो इसी हिसाब से पूरे वर्ल्ड का दिया हुआ है। तो ये न्यूज़ थी, आप याद रखिएगा। ये आ सकता है कि इंडिया का जो टोटल एक्सटर्नल डेप्ट है कितना है, 485.6 डॉलर, 485.6 बिलियन डॉलर आरबीआई की रिपोर्ट है ये। और ज़्यादा जो इसमें लोन है वो है लॉन्ग टर्म वाला, शॉर्ट टर्म वाला बहुत कम है, 17 परसेंट है सिर्फ। बाकी नेक्स्ट पार्ट में।